हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे study channel GK quiz for you में। तो दोस्तों यहाँ पर मैं प्रैक्टिस सेट नंबर 20 लेकर के आया हूँ। इसमें मैं बिहार दरोगा RAILWAY एनटीपीसी GROUP D से संबंधित Top 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों का संग्रह किया हूँ। तो इसलिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल gk quiz for you पर नए हैं और आपने अभी तक इसको SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SUBSCRIBE करके साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियो का NOTIFICATION सबसे पहले मिल सके। और देखिए वीडियो क्लास में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा तो उसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलते हैं, शुरुआत करते हैं आज का पहला वीडियो। सो फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन है, क्लाउड कंप्यूटिंग एक है, क्लाउड कंप्यूटिंग is a. तो बताना इसमें से क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होता है। देखिए जितने भी क्वेश्चन मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर के आया हूँ, अगर आपको उनमें से किसी का भी आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। तो इसका आंसर आपका सही हो जाएगा सर्विस है। क्लाउड कंप्यूटिंग एक सर्विस है। क्या है? एक सर्विस है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ओके, now next question ना क्वेश्चन नंबर 2 है, प्रतिरोध को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? Which instrument is used for measuring resistance. तो देखिए प्रतिरोध को मापने के लिए ओम मीटर का उपयोग किया, किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है? ओम मीटर का उपयोग प्रतिरोध को मापने के लिए किया जाता है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और मैं बात करूं पोटेंशियोमीटर की, तो देखिए पोटेंशियोमीटर का उपयोग संभावित अंतर को मापने के लिए किया जाता है। किसका उपयोग? संभावित अंतर का मापने के लिए पोटेंशियोमीटर का उपयोग किया जाता है। और मैं बात करूं वोल्टमीटर की, तो देखिए वोल्टमीटर का उपयोग सर्किट में वोल्टेज मापने के लिए किया जाता है। क्या? सर्किट में वोल्टेज मापने के लिए वोल्टमीटर का उपयोग किया जाता है। और मैं बात करूं गैल्वेनोमीटर की, तो देखिए गैल्वेनोमीटर का उपयोग सर्किट में विद्युत धाराओं का पता लगाने के लिए किया जाता है। किसके लिए? गैल्वेनोमीटर का उपयोग सर्किट में विद्युत धाराओं का पता लगाने के लिए किया जाता है। याद रखिएगा इन सब चीज़ों को। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, प्रतिबिंब के नियम, नियमों के अनुसार आपतित किरण, परावर्तित किरण और सामान्य की स्थिति क्या है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन घुमा दिया गया है, सामान्य की जगह हमने पढ़ा है अभिलंब, ठीक है। तो सामान्य पूछ रहा है सामान्य की स्थिति, तो आप समझिएगा कि अभिलंब ही पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा वे सभी एक ही सम, समान सतह पर गिरती हैं। क्या? प्रतिबिंब के नियमों के अनुसार आपतित किरण, परावर्तित किरण और सामान्य की स्थिति वे सभी एक ही समान सतहों पर गिरते हैं, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और हमने प्रतिबिंब के नियम क्या पढ़े थे भाई? तो देखिए प्रतिबिंब का नियम पहला दो नियम था, ठीक है। तो पहला नियम जानते हैं, तो पहला नियम में था कि परावर्तन का कोण आपतन कोण के बराबर होता है। क्या होता है? परावर्तन कोण आपतन कोण के बराबर होता है। सेकेंड नियम था कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही सतह पर गिरते हैं या स्थित होते हैं, ठीक है। तो ये हमारा परावर्तन के नियम था। चलिए अब अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर 4 है, यदि वृत्ताकार कुंडों की संख्या 2 गुनी हो जाए तो चुंबकीय क्षेत्र के परिमाण पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
यदि वृत्ताकार कुंडों की संख्या दोगुनी हो जाए तो चुंबकीय क्षेत्र के परिमा-, परिणा-, परिमाण पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो देखिए यदि वृत्ताकार कुंडों की संख्या दोगुनी हो जाए तो चुंबकीय क्षेत्र के परिणाम दो गुना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दो गुना हो जाएगा। परि-, परिमाण जो है दो गुना हो जाएगा चुंबकीय क्षेत्र का, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ओके now next question, now question number five है, बल्ब का फिलामेंट, फिलामेंट किसका बना होता है? The filament of a bulb is made of, made up of. तो देखिए बल्ब का फिलामेंट जो होता है ना वो टंगस्टन से मिलकर बनाता है। किससे मिलकर बना होता है? टंगस्टन से, टंगस्टन से बना होता है बल्ब का फिलामेंट। क्यों बना होता है? क्योंकि टंगस्टन का गलनांक बहुत अधिक होता है। और कितना होता है? तो टंगस्टन का गलनांक जो है छत्तीस सौ पंचानवे केल्विन होता है। याद रखिएगा इसको, बहुत ही महत्वपूर्ण है, छत्तीस सौ पंचानवे केल्विन याद रखिएगा, क्योंकि हमेशा पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि टंगस्टन का गलनांक, हालांकि गलनांक से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, केवल टंगस्टन से ही नहीं, तो इसको आप याद रखिएगा कि टंगस्टन का गलनांक कितना होता है, तो छत्तीस सौ पंचानवे किलो, अ, केल्विन, याद रखिएगा इसको। चलिए अब आगे देखते हैं ना क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मैग्नीशियम पेरोक्साइड का रासायनिक सूत्र क्या है? तो देखिए मैग्नीशियम पेरोक्साइड का रासायनिक सूत्र जो होता है ना वह होता है एम जी टू ओ। क्या? M G two O magnesium peroxide का रासायनिक सूत्र होता है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। यहाँ पे मैं बता दूं मैग्नीशियम जो पेरोक्साइड होता है यह एक गंधहीन पाउडर होता है और यह मिल किसके साथ मिलकर के बना होता है तो मैं बता दूं यह हाइड्रोजन पेरोक्साइड के साथ मैग्नीशियम ऑक्साइड को मिलाकर बनाया जाता है। किसके साथ? हाइड्रोजन पेरोक्साइड के साथ मैग्नीशियम ऑक्साइड को मिलाकर के बनाया जाता है, याद रखिएगा। चलिए अब वाला देखते हैं ना क्वेश्चन नंबर सेवन है, शुष्क बर्फ बनी होती है, dry ice is made up of. शुष्क बर्फ, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ शुष्क बर्फ बनी होती है, तो आ, यहाँ पर स्वाभाविक बात है फ्रेंड्स कि शुष्क बर्फ की बात आई है तो सभी को इसका आंसर वाटर लगा देगा, जबकि वाटर नहीं होता है। ड्राई आइस का मतलब होता है वह ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। क्या? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को ही शुष्क बर्फ यानी कि ड्राई आइस के रूप में जाना जाता है। याद रखिएगा इसको, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफ़ी बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो क्या याद रखना है आपको कि शुष्क बर्फ कार्बन डाइऑक्साइड से बनी होती है। क्या? शुष्क बर्फ जो है कार्बन डाइऑक्साइड से बनी होती है, या ये बोला जाए कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को ड्राई आइस या शुष्क बर्फ कहते हैं, राइट, याद रखिएगा इसको। चलिए अब अगला देखते हैं ना क्वेश्चन नंबर एट है, जर्मन सिल्वर में निम्नलिखित में से कौन सी धातु होती है? तो देखिए जर्मन सिल्वर में बताना है कि इनमें से कौन से, निम्नलिखित में से कौन सी धातु होती है।
तो देखिए मैं बात करता हूँ तो जर्मन सिल्वर की मैं बात करूँ तो जर्मन जर्मन सिल्वर में निकेल, जिंक और कॉपर से मिलकर के बना होता है। अब इनका परसेंटेज समझ लेते हैं। तो देखिए निकेल का परसेंटेज बीस परसेंट होता है। कितना? जर्मन सिल्वर में निकेल का परसेंटेज जो है बीस प्रतिशत, जिंक का बीस प्रतिशत और कॉपर जो है ना वो साठ प्रतिशत होता है। कितना होता है? साठ प्रतिशत होता है। बीस निकेल, बीस जिंक और कॉपर साठ प्रतिशत। याद रखिएगा इसको, बहुत ही महत्वपूर्ण है। जर्मन सिल्वर में निम्नलिखित में से कौन सी धातु होती है? तो निकेल, जिंक, कॉपर, याद रखिएगा। चलिए अब अगला देखते हैं ना। क्वेश्चन नंबर नाइन है, बॉन्ड अपघटन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो देखिए बॉन्ड का अपघटन तब होता है जब अणुओं के बीच बॉन्डों का तोड़ने के लिए ऊर्जा की आपूर्ति की जाती है या अवशोषित की जाती है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, यानी कि राइट आंसर इसका बी हो जाएगा। ऊर्जा अवशोषित होती है। क्या होती है? बॉन्ड अपघटन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी सही है? तो ऊर्जा अवशोषित होता है, यानी कि इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए अब आगे देखते हैं ना। क्वेश्चन नंबर दस है, पौधों में निम्नलिखित में से कौन प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? पौधों में निम्नलिखित में से कौन प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो वो है क्लोरोफिल। कौन है? क्लोरोफिल। और देखिए क्लोरोफिल जो है ना उसका काम होता है प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करना, और इसी प्रक्रिया को ही प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कहते हैं। क्या? प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को ही प्रकाश संश्लेषण के रूप में जाना जाता है, जिसका काम होता है, और क्लोरोफिल का काम ही होता है प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करना। चलिए इतना याद रखना आपको। अगला देखते हैं ना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, मूत्र मार्ग मानव शरीर में किस प्रणाली से संबंधित है? तो देखिए मूत्र मार्ग मानव शरीर में उत्सर्जन प्रणाली से संबंधित है। किससे संबंधित है? उत्सर्जन प्रणाली से संबंधित है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। Okay now next question, question number बारह है, लिथोफाइट्स हैं। बताना है कि लिथोफाइट्स क्या है। तो देखिए लिथोफाइट्स एक ऐसे पौधे होते हैं जो चट्टानों पर या उनमें उगते हैं। क्या? लिथोफाइट्स एक ऐसे पौधे होते हैं जो चट्टानों पर या उनमें ही उगते हैं, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। Okay now next question, question number thirteen है, मॉर्फिन का उपयोग किसके रूप में किया जाता है? तो देखिए मॉर्फिन का उपयोग दर्द निवारक के रूप में किया जाता है। किसके रूप में? दर्द निवारक, पेन किलर के रूप में मॉर्फिन का उपयोग किया जाता है। याद रखिएगा इसको, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स। इसका उपयोग क्या होता है? दर्द निवारक के रूप में किया जाता है। और यह किससे मिलकर के किससे बनाया जाता है? तो यह खसखस के कच्चे फल से प्राप्त होता है। मॉर्फिन जो है खसखस के कच्चे फल से प्राप्त होता है, याद रखिएगा इसको। चलिए अब अगला देखते हैं ना। क्वेश्चन नंबर चौदह है, दो हज़ार अठारह में यूनेस्को की मूर्त विरासत सूची में निम्नलिखित में से किसे शामिल किया गया है?
तो देखिए 2018 में यूनेस्को की मूर्त विरासत सूची में जो है वह विक्टोरियन गोथिक और आर्ट डेको एंसेंबल मुंबई, ठीक है, इसको उसमें शामिल किया गया है, यानी कि कुल मिला के इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, याद रखिएगा इसको। चलिए अब वाला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, भारत का पहला जिला शीतलन प्रणाली कहाँ स्थित होगा? भारत का पहला जिला शीतलन प्रणाली कहाँ स्थित होगा? तो देखिए भारत का पहला जिला शीतलन प्रणाली जो है आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती में आएगा। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश की राजधानी जो अभी नया बन रहा है अमरावती, वहीं पे आएगा, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। Now next question, question number सोलह है, किस देश ने दुनिया का पहला ब्लू बॉन्ड लॉन्च किया है? तो देखिए सेशेल्स गणराज्य ने दुनिया का पहला संप्रभु ब्लू बॉन्ड लॉन्च किया है। किसने? सेशेल्स द्वीप जो है, सेशेल्स गणराज्य ने दुनिया का पहला संप्रभु ब्लू बॉन्ड लॉन्च किया गया है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन बी सही होगा। आखिर ये ब्लू बॉन्ड क्या होता है? तो देखिए ये एक प्रकार का वित्तीय उपकरण है जो टिकाऊ समुद्री और मत्स्य परियोजनाओं का समर्थन करने के लिए डिजाइन किए गए हैं। चलिए अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्न में से किसने 2019 के आम चुनावों के लिए युवा कार्य को बढ़ावा देने के लिए अभियान शुरू किया? तो देखिए 2019 के आम चुनावों के लिए युवा कार्य को बढ़ावा देने के लिए ट्विटर अभियान शुरू किया गया। क्या? ट्विटर अभियान शुरू किया गया, जिसमें power of hashtag power of eighteen जो चलाया गया था, हैशटैग पावर ऑफ एटीन, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। चलिए अब वाला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित में से कौन सा देश का पहला राज्य है जिसके पास चार अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं? तो देखिए केरल देश के पहला राज्य बन गया है जिसके पास कन्नूर हवाई अड्डे के उद्घाटन के साथ चार अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। कौन? केरल राज्य, याद रखिएगा इसको, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन ए सही होगा। केरल राज्य जो है वह देश का पहला ऐसा राज्य है जिसके पास चार अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। Okay now next question, question number nineteen है, भारत कब तक एकल उपयोग प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध लगाएगा? भारत कब तक एकल उपयोग वाले प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाएगा? तो वह है 2022 में। कब लगाएगा? 2022 में, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन डी सही होगा, याद रखिएगा इसको। चलिए अब वाला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर 20 है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ष बाजरा के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्योंकि यह इसका एग्जाम में आने की बहुत बड़ी संभावना है, याद रखिएगा इसको। मैं बताता हूँ इसका सही आंसर क्या होगा। तो देखिए संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन एफ ए ओ ने 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में मनाने का फैसला किया है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। कब? 2023, याद रखिएगा इसको। और यह भारत सरकार के अनुरोध पर किया गया है। क्या? यह भारत सरकार के अनुरोध पर किया गया है। और यहाँ से एक और चीज़ बनता है कि भारत का राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2018 था, भारत का राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2018 था।
ये भी याद रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर 21 है, किस देश ने दुनिया का पहला जीन संपादित बच्चे बनाने का दावा किया है? Which country has claimed to create world first genetic babies? तो देखिए चाइना ने देश, चाइना देश ने दुनिया का पहला जीन संपादित बच्चे बनाने का दावा किया है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए अगला बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्नलिखित में से किसे प्रथम विश्व कृषि पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो देखिए प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन को पहले विश्व कृषि पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। किस, किनको? एम एस स्वामीनाथन को प्रथम विश्व कृषि पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन ए से होगा। चलिए अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर 23 है, अच्छे स्मार्टियन को कानूनी संरक्षण देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो देखिए अच्छे स्मार्टियन को कानूनी संरक्षण देने वाला देश का पहला राज्य वह है कर्नाटक है। कौन है? कर्नाटक है, याद रखिएगा इसका, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए अगला बढ़ते हैं, अगला है क्वेश्चन नंबर 24, संगम राजवंश के संस्थापक कौन थे? तो देखिए संगम राजवंश के संस्थापक जो है हरिहर प्रथम और बुक्का राय प्रथम थे। कौन थे? हरिहर प्रथम और बुक्का राय प्रथम थे, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा, दोनों यानी कि एक और दो दोनों थे। चलिए अगला देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर 25 है, मनुष्यों और उनके व्यवहारों के अध्ययन के किसके रूप में जाना जाता है? मनुष्यों और उनके व्यवहारों के अध्ययन के रूप में किसके रूप में जाना जाता है? तो देखिए इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, एडोनोलॉजी के रूप में मनुष्य और उनके व्यवहारों के अध्ययन के रूप में जाना जाता है, यानी कि इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। याद रखिएगा इसको, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आज का सवाल है फ्रेंड्स, इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। सवाल है, आलू में स्टार्च कहाँ जमा होता है? Where is the starch stored in potato? तो इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको इसका आंसर नहीं पता है तो आप हमारे पिछले वीडियो में इसका आंसर पता कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बिल्कुल नहीं भूलिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching this video.